हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि आप किस तरीके से ही घर में रहकर अपने चेहरे को गोरा एवं साफ़ कर सकते हैं, वो भी कुछ आसान तरीक़ों से। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। हर व्यक्ति की चाहत होती है वह सुंदर दिखे, उसका चेहरा गोरा हो और चेहरे पर रौनक हो, लेकिन सभी की चाहत पूरी नहीं होती। कुछ लोगों के चेहरे का रंग सांवला या काला होता है। ऐसा भी देखा जाता है कि गर्मियों के मौसम में धूप के कारण कई लोगों की त्वचा काली हो जाती है। इसके अलावा प्रदूषण युक्त वातावरण और, और धूल मिट्टी के कारण भी चेहरे की चमक खो जाती है एवं चेहरा काला पड़ जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो गया है तो आप त्वचा के कालापन दूर करने के लिए कुछ घरेलू तरीकों को अपना सकते हैं। चेहरा का कालापन दूर करने के लिए हर व्यक्ति तरह तरह के उपाय का सहारा लेता है, लेकिन सफलता नहीं मिल पाती। तो आज की वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से आपको कुछ नुस्खे से अपनाकर आप अपने चेहरे को साफ़ तथा गोरा कर सकते हैं। तो गाइस, शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, इस रेमेडी को तैयार करने के लिए आपको चाहिए होगा शैम्पू। तो गाइज़, आप शैम्पू कोई सा भी ले सकते हैं, जो भी आपके घर में शैम्पू यूज़ हो सकता है उसको आप ले सकते हैं। तो मैंने ये शैम्पू लिया एक और उसको पूरा निकाल के एक बाउल के अंदर डाल लेना है। तो फ्रेंड्स, शैम्पू से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा निखार आएगी, जिससे आप देखेंगे कि आपको वन वीक के अंदर ही बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा अपनी स्किन पर ही, और आपकी स्किन की डेड स्किन, कालापन ये दूर करेगी। तो फिर हम लेंगे इसमें कॉलगेट। तो फ्रेंड्स, ये कॉलगेट लिया मैंने। तो कॉलगेट के बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, जो कि चेहरे के रोमछिद्र को बंद करने, फेशियल स्किन को टाइट करने और ग्लोइंग स्किन पाने का बेहतरीन तरीका है। तो कॉलगेट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इसमें हमने थोड़ा सा कॉलगेट लिया है ज़रा सा, और फिर इसके बाद हम लेंगे नींबू। तो गाइस, नींबू के तो बहुत सारे बेनिफिट ही होते हैं, जैसे कि बहुत लोग जानते ही हैं कि नींबू एक बहुत ही अच्छा एंटी एजिंग पदार्थ माना जाता है। नींबू में विटामिन ए भरपूर होता है, जो आपकी त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। ऑयली स्किन वालों को नींबू का इस्तेमाल अपनी त्वचा में ज़रूर करना चाहिए। नींबू की मदद से उनकी त्वचा में होने वाले पिंपल्स व झुर्रियाँ भी कम हो जाते हैं। इस तरीके की मदद से आप अपने चेहरे में जमा डेड सेल्स और ऑयली स्किन व धूल मिट्टी को हटा सकते हैं। यह तरीका इतना मशहूर इसलिए है क्योंकि इसके लिए आपको बाज़ार से जाकर कुछ महंगी चीज़ नहीं खरीदनी पड़ती। नींबू तो हर घर में आसानी से मिल जाता है। तो गाइस, इसको एक पेस्ट की तरह तैयार कर लेना है। तकरीबन दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से मिलाते रहे। तो इसको फिर मिलाने के बाद आप अपने फेस पर, हाथ पर और गर्दन, कोहनी, जहाँ पे भी कालापन या डेड स्किन जमा है वहाँ पे लगाइए। तो आप देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इसको लगाने के बाद इसको हल्के हाथ से रब करते रहिए और पंद्रह से बीस मिनट के लिए सूखने छोड़ दीजिए। पंद्रह से बीस मिनट बाद इसे ठंडे पानी से धो लीजिए, तो आप देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करना और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना। अगर आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, इसको ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना मेरे साथ, जिससे कि मुझे पता लगे कि आपको कितना परसेंट बेनिफिट हुआ है और आपके देखेंगे कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। तो गाइज़, फिर मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। और अगर आपको कोई वीडियो बनवानी है या कोई चीज़ें के बारे में जानना है तो प्लीज़ मेरे को कमेंट ज़रूर करना, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूँगा।